हाई किया कथा कहान घ्यान परजनमसाख करुए अनुसार विदवान पाई मनी सेंग जी पाई महता प्रकाश बावा सरूब दास पलाजी अनुसार गुरुऱसाख बंदराश थुलदून पिता जी दे माता जी दा नाम माता त्रिप्ता देवी जी सी अते पिता जी दा नाम महता कल्यान दास जी सी जिनानू महता कालू जी दे नाम नड़ जानेया जान्दा सी आप जी दा जद्धी पिंड जिला स्री अमरेसर साहिब दे पिंड जामाराय कोल पैंदे पिंड पंडे गुरु साहिब जी दे पिता जी उस समय दे हाकम राय बुलार को नोकरी करन लई तलवंडी चले के जित्थे गुरु साहिब जी दे पिता जी नू राय बुलार पास पटवारी दे लेखा का अर्थात मुख मुंची दे तोरते नोकरी मिल गई जिस समय गुरू साहिब जीदा परकाश होया उस समय गुरू साहिब जीदे वटे पैंड गुरू साहिब तो पंच कुसाल वटे सन नान के परवार विच जनम होन करके गुरू साहिब जीदी वटी पैंड दा नाम नान की रख्या गया सी गुरु साहिब जी दे प्रकाश समे परवार वलों बहुत खुशिया मनाया गिन्या जद दाई वलों महता कालू जी नू दस्या गया कि उना दे कारिक पर बाफशालियते नोखे बालक ने जनम लिया है ता महता कालू जी बहुत खुश होई दाई नेवनानों दस्या कि बालक ते जनम समें कमरे विच अद्बुत चानन होया बालक वीक सादारन बालक नहीं सी जनम समें ओ रोया नी सगों मुस्कराया सी सारे अलाके विच अनोखे बालक दे प्रकाश्तियां कबरां पुछ गीया पिंट दे हाकम राई बुलार वी अपनी कुछ साथियां दे नाल अनोखे बालक नूँ वेखन लियाए सुन्दर बालक नूँ वेखके सब प्रसन हो रे सन एनना विच्चों चेडा सब तो जादा प्रसन सी ओसी गुरुस सहिप जीदे वटे पैन नान कीची उना दा निका वीर जीवे अपनी पैन नूँ वेखके मुस्कुरा रे सी अनोखे बालक दी अनोखी दिखन नूँ वेखके सब हैरान हो रे सी हर कोई बालक नूँ वेखके प्यार नाल कूदी चकन वास्ते लोच रे सी हाई किया कथा कानिया